आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। बड़ी खबर आ रही है दोस्तों, sonu sood ने टैक्स का घपला किया है, ऐसा income tax department का कहना है। लगभग 20 करोड़ के टैक्स के घपले में sonu sood लिप्त पाए गए हैं। तो हम बात करेंगे दोस्तों इस खबर की। चैनल को सब्सक्राइब करें, इंस्टा पे फॉलो करें, टेलीग्राम पे। तो भाई sonu sood के बारे में कौन नहीं जानता, बहुत बढ़िया एक्टर हैं, इनकी बायोग्राफी मैंने रिव्यू की है। sonu sood अभी बहुत ज्यादा लैमलाइट पे थे जब कोविड नाइनटीन की फर्स्ट वेव आई थी, बुरी हालत थी, सरकारों ने भी हाथ खड़े कर लिए थे। हम देख रहे थे किस तरीके से लेबर्स का माइग्रेशन हो रहा है, एक शहर से दूसरी जगह जा रहे हैं, एकदम बहुत बहुत दुखी कर देने वाली खबरें थी। तो कोई आगे नहीं आ रहा था, सरकारों से हम लोग चीख चीख के परेशान हो गए थे, कुछ नहीं पता नहीं सब कहां कान में जू रेंग रही थी सबके, किसी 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 के कान में जू ना रहेगी, तो सब चुप बैठे हुए थे। तब sonu sood आए थे और sonu sood ने बहुत लोगों की मदद की, उन्होंने बसों का इंतजाम किया, कुछ लोगों को प्लेन से भेजा और उसके बाद फिर उन्होंने sonu sood Foundation भी चलाया, एनजीओ भी चलाई। लेकिन अब sonu sood, अभी आपने देखी होगी खबर कि sonu sood के घर पे इनकम टैक्स का छापा पड़ा है। भाई देखो, एक चीज मैं बहुत क्लियर कर देना चाहता हूं आज, किसी भी पचड़े में पड़ जाओ इस दुनिया में, किसी भी पचड़े में पड़ जाओ, लेकिन कभी इनकम टैक्स के पचड़े में मत पड़ना, कभी भी मत पड़ना, निकल ही ही नहीं पाओगे। एक तो इतने सारे लॉज है ना, निकल ही नहीं पाओगे। सरकारी पचड़े में पड़े तो गए। तो इसीलिए भाई बहुत ही ईमानदारी से अपना टैक्स दो, जो भी टैक्स है ईमानदारी से देते रहो। और होता क्या है ना कि आप देखिए, छुपा नहीं है अब, आप सब ऑनलाइन हो गया, आपके बैंक अकाउंट में पैसा आता रहता है। 10 लाख से ऊपर जहां पे पैसा आया, जहां पे आपका अकाउंट गया, वहां पे तुरंत इनकम टैक्स को रिपोर्टिंग हो जाती है, तुरंत रिपोर्टिंग हो जाती है और फिर उसके बाद स्क्रूटनी होती है। तो sonu sood ने तकरीबन 20 करोड़ के ऊपर टैक्स को इवेड किया है, income tax department ने ये पाया है, स्टेटमेंट में ये बोला है। लगातार 3 दिन तक sonu sood के घर पे सर्च चली, आपको पता ही है, 48 साल के हैं sonu sood. और अभी sonu sood ने बताया ना कि अरविंद केजरीवाल आम आदमी पार्टी के साथ वो काम करेंगे, टाई अप उन्होंने किया हुआ है। भाई देखो, बहुत लोगों का यह भी मानना है कि क्योंकि आम आदमी पार्टी के खिलाफ, आम आदमी पार्टी के साथ चले गए तो बीजेपी इनके खिलाफ जानबूझ के बदले की उसमें कार्रवाई कर रही है, है ना। बहुत लोग बोल रहे हैं भाई इतना भला आदमी है, क्यों इसको परेशान कर रहे हो। लेकिन अब दोस्तों जो है सो है, income tax department ने यही बोला है कि भाई sonu sood ने 20 करोड़ का घपला किया है, इसमें 2.1 करोड़, लगभग 2 करोड़ ओवरसीज डोनर से लिए हैं, क्राउड फंडिंग से लिए हैं, जो कि वायलेशन ऑफ लॉ है, फॉरेन कंट्रीब्यूशन एक्ट। बात करेंगे दोस्तों एक एक चीज की। सबसे पहले आज रात में रात में साढ़े आठ बजे लाइव आ रहा हूं, बहुत बड़ा अनाउंसमेंट है दोस्तों, तो रिमाइंडर सेट करिए, आना मत भूलिएगा। उसके बाद एक साल के current affairs, जिसमें schemes, budget, economic survey, portals, index, सब कुछ पूरा का पूरा फ्री है आपके लिए। 20 घंटे से ऊपर का सेशन है, तो आपको कुछ नहीं करना है, बस ऐप पे जाइए, 10 रुपए कोर्स की कीमत है, UPSC 10 लगाइए, वो भी माफ हो जाएंगे।
और I hope आप टेस्ट सीरीज दे रहे होंगे। हर दिन शाम पांच बजे दस टेस्ट आपके लिए रेडी हैं और एक महा टेस्ट होगा, उसमें हम स्कॉलरशिप्स देंगे, वो आठ तारीख को होगा। खुश रहिए। <laughs> अच्छा अच्छा, अभी ये लेक्चर खत्म नहीं हुआ, मुझे लगा लेक्चर खत्म हो गया। तो अब Income Tax Department का यही बोलना है कि भाई देखो, हमने जो सर्च किया, हमने एक्टर के प्रेमाइसेस को सर्च किया, उनके एसोसिएट से पूछताछ की और हमको ये सारे एविडेंसेस मिले हैं कि भाई इन्होंने टैक्स में घपला किया है, टैक्स देना था इन्होंने दिया नहीं। मॉडस ऑपरेंडी क्या था कि भाई बहुत सारे रूट थे जो इनके अकाउंट में इनकम जो आती थी वो बहुत सारे रूट से आती थी। इसमें बोगस अनसिक्योर्ड लोन्स थे और बहुत सारे इसमें बोगस एंटिटीज, फर्जी एंटिटीज जो हैं वो इन्वॉल्व हैं। बीस इस तरीके की एंट्रीज जो है वो देखी गई हैं। अभी आप सब बस समझ लीजिए जो इन्होंने बोला, उसके बाद मैं इसको आपको बहुत अच्छे से समझा दूंगा मामला क्या है। और इस तरीके के चेक्स इन्होंने कैश के बिहाफ पे, मतलब चेक्स के थ्रू पेमेंट की जाती थी। बहुत सारे इंस्टेंसेस में हमने देखा कि प्रोफेशनल रिसीट्स को गड़बड़ किया गया है, इनकी जो अकाउंटिंग, अकाउंटिंग बुक वो सही हमको नहीं दिख रही है, तो बोगस लोन्स रेस किए गए हैं। टोटल अमाउंट कितना है सब कुछ मिला दें बीस करोड़ से ज्यादा, ये डिपार्टमेंट ने बोला है। देखो होता क्या है ना कि जब, जैसे मान लो कि तुम्हारे अकाउंट में जो भी पैसा आ रहा है तो तुम इनकम टैक्स को दिखाते हो। अब मैं जैसे मान लो कि अब इसमें जैसे पैसा से तुम्हारे अकाउंट में एक करोड़ रुपए आया तो उस पर आप तुमको टैक्स देना है। अब टैक्स बचाने के बहुत सारे तरीके होते हैं। अब आप बोलोगे कि बीस करोड़ रुपए आया लेकिन वो मैंने पैसे लगा दिया, मेरे खर्चे हो गए, मैंने यहां पे दिया वहां पे दिया, तो उससे आपका इनकम टैक्स जो है वो बच जाता है। अब अगर आपने सही में किया तो ठीक है, लेकिन आप फर्जी तरीके से किया, आपने जबरदस्ती खर्चा दिखाया, तो फिर आपके ऊपर लग जाएगी पेनाल्टी, आपको सजा भी हो सकती है। अब यहां पे यही दिक्कत है, यहां पे जो एंट्रीज हुई हैं ये सब फर्जी बता रहे हैं। टोटल अगर आप मिला दें, देखिए इनकम टैक्स का कहना है कि टोटल ढाई सौ करोड़ से ज्यादा की अनियमितताएं पाई गई हैं। ढाई सौ करोड़, क्या विश्वास करेंगे? इसमें चैरिटी से मिले फंड, बोगस कॉन्ट्रैक्ट। अब बोगस कॉन्ट्रैक्ट मतलब क्या है कि मान लीजिए भाई इनको टैक्स देना था, इनको पैसे मिले, ठीक है ना, इनके अकाउंट में बहुत सारे पैसे आए। अच्छा एक और चीज बता दूं कि अभी तक अट्ठाईस जगहों पे छापेमारी की जा चुकी है और छानबीन जारी है, और इनमें से मुंबई, दिल्ली, लखनऊ, जयपुर, कानपुर, गुरुग्राम भी शामिल है। छह जगहों पे, मेन छह जगहों पे, और भाई अट्ठाईस जगह पे और ज्यादा छापेमारी चल रही है। तो अब ये बता रहे हैं कि क्राउड फंडिंग के जरिए बीस करोड़ रुपए और नकली कॉन्ट्रैक्ट पैंसठ करोड़ रुपए का। अब नकली कॉन्ट्रैक्ट का मतलब क्या है सर? इससे क्या हो गया? इससे ये हो गया कि तुम्हारे पास पैसे आए, अरे तो तुमको उस पर टैक्स देना है ना। अगर sonu sood टैक्स दे देते तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं रहती, लेकिन जो पैंसठ करोड़ आए उन्होंने बोला कॉन्ट्रैक्ट है ये, और जब इनकम टैक्स ने इन्वेस्टिगेट किया होगा तो कोई कॉन्ट्रैक्ट मिला ही नहीं होगा। मतलब इन्होंने खर्चा दिखा दिया एक तरीके से कि हाँ भाई ये मेरा कॉन्ट्रैक्ट में इतना इतना पैसा लगा है तो मैं बच जाऊंगा। और एक सौ पचहत्तर करोड़ जो है वो, अ, संदेह, संदेहास्पद ट्रांजैक्शन है।
ये चीजें इनके पास कैश भी बरामद हुआ है। तो अब ये सारी चीजें जो हैं, Income Tax Department का कहना है कि भाई ये चोरी की तरफ, इनकम टैक्स की चोरी की तरफ इशारा कर रही हैं, ये जो लोन्स रेज किए गए और अभी भी इन्वेस्टिगेशन जो है वो जारी है। तो जो भी फिलैंथ्रोपिक एफर्ट्स जो कोविड नाइनटीन में किए इन्होंने, बहुत ज्यादा, बहुत ज्यादा इनको तारीफ मिली। इनकी नॉन प्रॉफिट सूद चैरिटी फाउंडेशन जुलाई में बनाई गई थी। अब ये बताते हैं कि 18 करोड़ इन्होंने क्राउड फंडिंग के जरिए कलेक्ट किए, जिसमें से 1.9 करोड़, 2 करोड़ तो इन्होंने रिलीफ वर्क के लिए स्पेंड किया और 17 करोड़ अभी तक अनयूज्ड है। और अभी sonu sood और एक Lucknow based real estate firm, उनके बीच में डील हुई है। अब ये भी, इसकी भी हम जांच कर रहे हैं कि क्या इसमें भी टैक्स इवेजन, इसमें भी इन्होंने टैक्स का घपला किया है। लखनऊ में भी इंफ्रास्ट्रक्चर ग्रुप में sonu sood ने काफी इन्वेस्ट किया हुआ है, तो जॉइंट वेंचर है एक तरीके से रियल एस्टेट ग्रुप। अब यहां पे एविडेंस मिले हैं कि इसमें भी टैक्स इवेजन हुआ है। जो अकाउंट देखा हमने, बुक ऑफ अकाउंट समझते हैं ना, जो आपके अकाउंट में पैसा आ रहा है, अकाउंट मेंटेन करना होता है ना, पैसा आया कहाँ गया कहां, उसमें हमने इरेगुलरिटीज देखी हैं। तो हम ये देखते हैं कि जो एक्सपेंसेस हैं वो बोगस हैं, फंड्स को डाइवर्ट किया गया, खबर, फर्जी खर्चा दिखाया गया, जो टैक्स में जाना था फर्जी खर्चा दिखा के इन्होंने ये बचाया है। तो, आ, ये चीज है। और एक पॉइंट वन पॉइंट एट करोड़ का जो कैश है उसको भी सीज कर लिया गया है सर्च में। sonu sood अभी आम आदमी पार्टी से जुड़े, पार्टी ज्वाइन नहीं की, लेकिन देश के मेंटोर उसका ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया। अभी पंजाब में इलेक्शंस होने हैं, अमरिंदर सिंह पे I hope आपने लेक्चर देखा होगा। तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि भाई देखो, ये हो सकता है sonu sood को आम आदमी पार्टी का चेहरा पंजाब से बना दिया जाए। अब वही है कि यहाँ पे राघव चड्ढा और बाकी सारे जो ऑपोजिशन है बोल रहा है कि भाई देखो ये सरकार, अ, की ही साजिश है और आम आदमी पार्टी की तरफ चले गए, इसीलिए सरकार ये कर रही है। सरकार कह रही है, बीजेपी कह रही है कि भाई देखो हमने ऐसा कुछ नहीं किया, इनकम टैक्स नहीं किया, हमने थोड़ी ना रेड किया, रेड नहीं किया, वैसे रेडिंग नहीं हुई है, डाउट था तो वो सब डाउट है Income Tax Department को, और बोला कि भाई इवेड किया है तो ये सब हुआ है। तो अब यहीं पे बोला है कि देखो भाई ऐसा, अ, हमने, अ, कुछ नहीं किया है, अ, और ये इनकम टैक्स, अ, ने किया है और हम इनकम टैक्स कंट्रोल नहीं करते हैं, वैसे सरकारी इनकम टैक्स कंट्रोल करती है। तो यही है कि आरोप प्रत्यारोप जो है वो काफी ज्यादा हो रहे हैं। और इधर sonu sood का कहना है कि भाई देखो मैं पॉलिटिक्स में बिल्कुल भी, मैं बिल्कुल पॉलिटिक्स से अलग हूं और मैं अच्छा काम करता रहूंगा। तो फिलहाल ये हिसाब किताब है। अब देखेंगे दोस्तों आगे जो भी होता है मैं आपको बताऊंगा। खुश रहिए, पढ़ते रहिए। This is siddhant agnihotri signing off.